वीदिशा जिले की लटेरी थाना शेत्र में तीन दिन पहले मिली लाश के मामले में खुलासा करते हुए पुलिस ने हत्या के मामले से परदा हटा दिया है पुलिस ने मामले को सुलजाते हुए तीन आरोपियों सहीत एक महिला को गिरफतार कर लिया है पुलिस ने खुलासा करते हुए बताया कि म्रतक महिला का पती था और पत्नी के अवेज संबंद आरोपी युवक से थे जिसके चलते आए दिन दोनों के बीच में जगड़ा हुआ करता था और इसी को लेकर योजना बद्ध तरीके से महिला के साथ मिलकर प्रेमी और दो अन् मिलकर घटना को अन्जाम दिया था बताया जा रहा है कि आरोपी म्रतक युवक को मचली पकड़ने का बहाना बनाकर लटेरी लेकर आये थे और इसी दोरान युवक को जंगल में ले जाकर शराब पिलाई साथ ही मोके पर ही युवक की गला रेत कर हत्या कर दी इधर लटेर के जामनेर का निवासी था वहीं आरोपी भी गुना जिले के जामनेर के निवासी बताया जा रहे हैं विदीशा से आसिस सहले की रिपोर्ट प्रफिका सव पड़ा हुआ है सूजना पर जो है हमारे थाना वर्वाणी स्री काजिरान जी दुश्वा अपने थाने के बलके साथ है वह होचे मोके पर गया मोका इस्तल्ब देखा है सव को देखने पर पर्थम द्रश्टिया ये लगा कि इसके गले पर पेट पर काकी गे जो है पाया जाने से मोके पर ही जो है इसकी सव का जो है प्रचान करने के लिए हम लोगा ने आसपास के गामवालों को बुलवा करके प्रियास किया तो मरतक के सव के पास जो एक बिड़ी का मंडल मिला था जिसमें मुनिम चाप बिड़ी का मारका लगा हुआ था उसके आदार पर वहां के ग्राम बास्या कर भी ये लिशकर्श था कि इस तरह की बिड़ी की सप्लाई, लटेरी, शंशावाद और प्रिशाल हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिलकुल भीना भूलें